हेलो एवरीवन, पिछले वीडियो में हमने सीखा था कि कैसे इमेजेस को यूज़ करें HTML में। आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि कैसे आप लोग लिंक्स ऐड कर सकते हो HTML को यूज़ करके। तो गाइस, लिंक्स ऐड करने के लिए हम मेनली anchor tag का यूज़ करते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि A H R E F, मतलब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ये जो हमने यूज़ किया हुआ है, एच रेफरेंस क्या होता है, ये anchor tag क्या होता है। पहले मैं आप लोगों को जस्ट एक ब्रीफ डिस्क्रिप्शन दे देता हूँ। तो मैंने पहले भी आप लोगों को बताया था कि जो पहला वाला होता है वो जो HTML एलिमेंट होता है, यहाँ पे मैंने दिखाया है HTML एलिमेंट। और यहाँ पे ये जो एच आर ई एफ मतलब हाइपरलिंक रेफरेंस, तो हाइपरलिंक रेफरेंस मतलब होता है कि HTML एट्रीब्यूट है एक एच आर ई एफ, जो कि मैंने आप लोगों को M D N web docs में भी दिखाया था कि एट्रीब्यूट्स क्या होते हैं। और इसमें ये जो फेसबुक डॉट कॉम मैंने दिया हुआ है एज ए लिंक डेस्टिनेशन दिया हुआ है, ताकि यहाँ पे जो भी क्लिक करे इस लिंक में, इस टेक्स्ट में, तो वो डायरेक्टली इसी वेबसाइट पे चले जाए। तो यहाँ पे मैंने एच रेफरेंस दिया रखा है जो कि है यहाँ पे एक HTML एट्रीब्यूट। उसके बाद यहाँ पे एक लिंक डेस्टिनेशन दे रखा है कि उस पर्टिकुलर टेक्स्ट में या फिर उस पर्टिकुलर लिंक में क्लिक करने के बाद वो कहाँ जाएगा। देन उसके बाद मैंने एक लिंक टेक्स्ट ऐड किया है जो कि वेबसाइट में शो करेगा और जिसमें कि क्लिक करने से आप लोग रीडायरेक्ट होके इसी वेबसाइट पे चले जाओगे। तो ये है आपका पूरा HTML का वो एलिमेंट जो कि हम लोग कैसे इसको यूज़ करेंगे। उसके बाद ये है उसका क्लोजिंग टैग, anchor tag का। तो क्लोजिंग टैग ये एक सेल्फ क्लोजिंग टैग नहीं है, इसमें आप लोगों को एक क्लोजिंग टैग लगाना पड़ता है। तो ये हो गया पूरा जो anchor tag का एक बेसिक आइडिया। तो मैं अभी आप लोगों को प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा। तो हम लोग प्रैक्टिकली क्या करेंगे, पहले हम लोग यहाँ पे इस जो ये जो मेरा ईस्टर्न डिजिटल एकेडमी है, ये मेरा यूट्यूब चैनल है, तो मैं इस यूट्यूब चैनल को यहाँ पे लिंक करूँगा इस टेक्स्ट में और मैं आप लोगों को शो करूँगा कि कैसे उसको लिंक करते हैं। उसके बाद हम लोग एक कॉन्टैक्ट मी वाला यहाँ पे एक बनाएंगे जिसमें कि क्लिक करते ही आप लोग एक दूसरे पेज पे हमारे यहाँ पे फॉरवर्ड हो जाओगे और वहाँ पे आप लोगों को मुझे मेरा जो कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन होगा वो वहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगा। तो सिंपल हो गया कि हम लोग एक एक्सटर्नल वेबसाइट पे रीडायरेक्ट करेंगे और हम लोग अपने खुद के पेजेस पे रीडायरेक्ट करेंगे। तो ये हो गया अपना पूरा काम। तो चलिए वीडियो की स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले हम लोग M D N web docs में चेक कर लेते हैं। M D N web docs, तो M D N web docs में हम लोगों को सर्च करना है। सॉरी, मैं यहाँ पे सिंपल anchor tag या फिर N C H O R tag, हाँ, तो यहाँ पे आप लोगों को दिख गया कि anchor tag यहाँ पे आ, इसके एट्रीब्यूट्स है, attributes, download attributes, A H R E F reference attribute. तो हम लोग इस रेफरेंस एट्रीब्यूट को यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि इसमें जो भी क्लिक करता है वो एक दूसरे वेबसाइट में आ, यहाँ से कन, मतलब डाइवर्ट हो जाता है या फिर उसी वेबसाइट में चला जाता है। ठीक है, तो हमारा ये पूरा रेफरेंस आप लोग यहाँ पे M D N web docs पढ़ सकते हो। आई रिकमेंड यू कि आप लोग इन सारे एट्रीब्यूट्स के बारे में थोड़ा थोड़ा पढ़ो, उनको यूज़ करने की कोशिश करो and it will help you a lot in future.
आ, तो हम लोग ईस्टर्न डिजिटल एकेडमी में उस लिंक को पहले ऐड कर लेते हैं ताकि आप लोगों को एक छोटा सा एग्जाम्पल मिल जाए, ठीक है। तो हम लोग अभी हमने जो एटम में चलते हैं और यहाँ पे हमारा जो आ, यहाँ पे हो गया ईस्टर्न डिजिटल एकेडमी जो कि स्ट्रॉन्ग में है अभी भी, और इसको हम लोग anchor tag के अंदर डालते हैं, ठीक है। आ, तो ए anchor tag, ओके। तो ईस्टर्न डिजिटल एकेडमी को हम लोग ये हमारा टेक्स्ट है, तो यहाँ पे hyperlink में जो यहाँ पे यहाँ पर रेफरेंस हम लोग दे रहे हैं, तो यहाँ पे मैं इस वेबसाइट हमारा जो यूट्यूब चैनल का लिंक है उसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और अपने एटम ब्राउज़र में इसको पेस्ट कर देता हूँ। अभी ईस्टर्न डिजिटल एकेडमी में जैसे ही आप लोग क्लिक करते हो इसी पर्टिकुलर लिंक में आप चले जाओगे। तो इसको पहले हम लोग सेव कर लेते हैं, कंट्रोल एस, और सेव करने के बाद जैसे ही आप लोग यहाँ पे जाते हो और कंट्रोल आर, मतलब जैसे ही आप लोग इसको रिफ्रेश करते हो, इसमें अगर आप लोग क्लिक करते हो ईस्टर्न डिजिटल एकेडमी में तो आप डायरेक्टली हमारे यूट्यूब चैनल पे आ जाते हो। तो ये हो गया कि कैसे आप लोग लिंक ऐड कर सकते हो। तो अगर आप लोगों का भी यूट्यूब चैनल है या फिर आप लोग कोई भी एक यूट्यूब चैनल पे काम करते हो या फिर आपका खुद का फेसबुक पेज है आ, या आपका मे बी सॉरी मैं इसको हाँ आ, अगर आपका फेसबुक पेज है आ, या फिर आपका कोई भी ऑनलाइन प्रेजेंस है जो कि आप लोग यहाँ पे ऐड करना चाहते हो तो वो आप लोग ऐड कर सकते हो। And that will be a lot more, it's like a learning curve for you कि आप लोग चीज़ों को प्रैक्टिकल प्रैक्टिकली करते हो। मैं यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे उत्कल यूनिवर्सिटी है, अनुगुल हाई स्कूल है, तो मैं भी आप अपने स्कूल कॉलेज का भी लिंक यहाँ पे ऐड कर सकते हो जिससे कि लोग चेकआउट कर सके। जैसे कि हमने प्रोजेक्ट्स यहाँ पे लिखा हुआ वेब डेवलपमेंट वर्कशॉप, तो जो भी आपने वर्कशॉप किया हो उसका कोई फोटो, इमेजेस वगैरह कुछ भी हो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया एक्सटर्नल लिंकिंग। आप ऐसे ही मल्टीपल एक्सटर्नल लिंकिंग कर सकते हो। मैंने यहाँ पे एक ही एक्सटर्नल लिंकिंग किया हुआ है। अभी हम लोग एक इसके बाद ये जो एच आर टैग के बाद मैं एक हेडिंग देना चाहता हूँ, may be H three, H three tag, और इसके अंदर मैं चाहता हूँ कॉन्टैक्ट मी, कॉन्टैक्ट मी। यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, आ, इसी कॉन्टैक्ट मी वाले जो लिंक है इसमें हम लोग एक नए पेज का रेफरेंस देंगे। जैसे कि हम लोग यहाँ पे एक पेज क्रिएट करते हैं और जैसे ही इसमें कोई क्लिक करता है तो वो उस पेज में कन्वर्ट हो जाए या फिर उस पेज में डाइवर्ट हो जाए। तो यहाँ पे मैं एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ माई रिज्यूमे के अंदर सेम, यहाँ पे contact me, contact me dot H T M L, enter, और जैसे मैं इसमें HTML लिखता हूँ, HTML, ओके, हमारा अभी बॉयलर प्लेट आ गया है और इसी बॉयलर प्लेट के अंदर हम लोग टाइटल में मैं लिख देता हूँ कॉन्टैक्ट मी, ओके। उसके बाद आ, हमारा हेड टैग कंप्लीट हो गया। अभी हम लोग बॉडी टैग में आ जाता है और बॉडी में मैं कुछ अपना इन्फॉर्मेशन डालता हूँ जो कि कोई भी आदमी अगर मेरे आ, इसमें आए तो वो मुझे कांटेक्ट कर सके, ठीक है। आ, तो पहले तो मैं एक एच थ्री एलिमेंट क्रिएट करता हूँ, एच थ्री, उसके अंदर मैं लिखता हूँ कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन, I recommend you कि आप लोग भी इस चीज़ को प्रैक्टिस करो ताकि आप लोग इसको यूज़ कर सको। एंड I recommend everyone कि आप लोग HTML जब आप लोग सीख रहे हो तो इसको प्रैक्टिस में लो, आप लोग खुद अपना खुद का पेज क्रिएट करो, खुद एक पर्सनल रेज्यूमे क्रिएट करो, जिससे कि आप लोगों को ये चीज़ों को प्रैक्टिस करने का मौका मिलेगा। uh, तो गाइस मैंने कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे बना लिया है और uh, उसके बाद मैं चाहता हूँ इसमें मेरा कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन डालना। आ, तो कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन के लिए मैं यहाँ पे एक पैराग्राफ टैग बनाता हूँ और इसमें मैं लिख देता हूँ अपना phone number phone number random number कोई भी एक रैंडम नंबर। उसके बाद यहाँ पे मैं और एक पी टैग बनाता हूँ पी और यहाँ पे मैं कुछ और इन्फॉर्मेशन डालना चाहता हूँ जैसे कि मेरा email address random email address. आप अपना ईमेल एड्रेस डाल सकते हो, वैसे मैंने यहाँ पे बस आप लोगों को शो करने के लिए यहाँ पे डाल रखा है। एंड पी और एक पैराग्राफ टैग और यहाँ पे मैं लिखना चाहता हूँ अपना may be YouTube channel name. आप कुछ भी डाल सकते हो अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन में, कंट्रोल एस। और यहाँ पे मैं इसी चीज़ को रेफरेंस देना चाहता हूँ कॉन्टैक्ट मी को। तो कॉन्टैक्ट मी को रेफरेंस देने के लिए आप anchor tag का यूज़ करें, anchor tag, और मैं इस कॉन्टैक्ट मी को कॉपी कर लेता हूँ और इसके अंदर डाल देता हूँ। अब मैं यहाँ पे इस पेज का रेफरेंस डालना चाहता हूँ, तो वैसे ही contact me, contact me dot H T M L, तो यहाँ पे आपका इसी पेज का रेफरेंस क्रिएट हो चुका है। कंट्रोल एस, और जैसे ही हम लोग अपने वेबसाइट में चलते हैं कंट्रोल आर, यहाँ पे मेरा कॉन्टैक्ट मी वाला पेज बन चुका है और इसके में कॉन्टैक्ट मी वाला यहाँ पे एक hyperlink क्रिएट हो चुका है और जिससे ही मैं इसमें क्लिक करता हूँ ये मेरा कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे शो कर रहा है। तो ये हो गया कैसे आप लोग इंटरनली किसी भी पेज को आ, शो कर सकते हो। ऑलराइट, तो ये हो गया आपका कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन और यहाँ पे हमने अपने यूट्यूब चैनल का लिंक डाल दिया। तो I recommend कि आप लोग यहाँ पे अपने कॉलेज का या अपने स्कूल का जो भी वेबसाइट है उनका आप लोग लिंक डालो। और अगर आप लोगों को मे बी अगर जैसे कि आप लोग यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है कि I love sketching, अगर आप लोगों का कोई स्केचिंग का वीडियो है यूट्यूब पर, इंस्टाग्राम पर, कहीं पे भी, आप उसका लिंक यहाँ पे ऐड करो। So it's a just a practice for you कि आप लोग लॉट्स ऑफ प्रैक्टिस करके ही आप लोग बेटर बन सकते हो। तो इसके लिए मैं चाहता हूँ कि आप लोग you do a lot of experimentation. तो ये हो गया है HTML का anchor tag. और मैं आप लोगों को बता दूं कि HTML में जो है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज जो होता है उसमें जो पहला पार्ट होता है वो है हाइपर टेक्स्ट। हाइपर टेक्स्ट का मतलब होता है ये जो लिंक, मतलब दूसरे डॉक्यूमेंट्स को आप लोग रेफ़र कर रहे हो। जैसे कि मैं इसमें अगर मैं चाहता हूँ कॉन्टैक्ट मी में, तो अब मैं इस डॉक्यूमेंट को यहाँ पे रेफरेंस कर रहा हूँ। तो ये हो गया हाइपर टेक्स्ट। जो HTML का जो पहला पार्ट होता है वो होता है हाइपर टेक्स्ट, जो कि दूसरे डॉक्यूमेंट्स को रेफरेंस के लिए, जो दूसरे डॉक्यूमेंट को लिंक करके आप लोगों को हेल्प करता है। तो ये हो गया आपका हाइपर लिंक वाला पार्ट। तो जैसे ही हाइपर लिंक में आप लोग क्लिक करते हो, आप एक दूसरे वेबसाइट में आ, चले जाते हो। और ऐसे ही मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, सॉरी, ये हो गया आपका हाइपर टेक्स्ट वाला पार्ट। और ऐसे ही आप लोग हाइपर टेक्स्ट ऐड कर सकते हो। और इसके साथ साथ मैं आप लोगों को कुछ एग्जांपल्स दिखा देता हूँ। जैसे कि मैंने आ, आप लोगों को पहले भी बताया था कि कोई भी वेबसाइट में, जैसे कि मैं विकीपीडिया में अगर जाता हूँ तो यहाँ पे विकीपीडिया में lots and tons of tons of आप लोगों को hyperlink देखने को मिलेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे अगर कुछ भी रिलेटेड सर्च कर रहा हूँ, जैसे कि मार्केटिंग के रिलेटेड मैं अगर सर्च कर रहा हूँ, क्योंकि मैं मार्केटिंग के फील्ड से हूँ, तो जैसे आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे भी एक hyperlink है, यहाँ पे भी एक hyperlink है, यहाँ पे भी hyperlink है। तो इसमें जैसे ही आप लोग क्लिक करते हो एंड इंस्पेक्ट में क्लिक करते हो तो आप लोगों को दिख जाएगा कि यहाँ पे ए, यहाँ पे anchor tag है, यहाँ पे रेफरेंस है और यहाँ पे टाइटल, स्टाइल और बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आप लोग देख सकते हो। एंड यहाँ पे लिखा हुआ है जो टेक्स्ट है अपना कंपनी, और यहाँ पे anchor tag एंड हो रहा है। तो ऐसे ही आप लोग मल्टीपल anchor टैग्स को यहाँ पे इंस्पेक्ट एलिमेंट में जाके आप लोग उसको चेक कर सकते हो, उसके उसमें जो भी उन्होंने एट्रीब्यूट्स यूज़ किए हुए हैं उनके बारे में आप लोग चेक कर सकते हो। यहाँ पे भी बहुत सारे एट्रीब्यूट्स लिखे हुए हैं। आई रिकमेंड कि इन सब चीज़ों को आप लोग एक्सप्लोर करो। तो इट्स जस्ट अबाउट कि मैं आप लोगों को सिखाना चाहता था कि कैसे आप लोग H T M L links inside the website कैसे आप लोग ऐड कर सकते हो और एक्सटर्नल चीज़ों को कैसे आप लोग लिंक कर सकते हो। तो आई होप कि आप लोगों को ये चीज़ समझ में आया होगा। तो यहाँ पे हमने जो वेबसाइट बनाया अभी तक हमने कहाँ तक बनाया मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। कॉपी फुल पाथ, और जैसे ही आप लोग चले जाते हो अपने ब्राउज़र में और यहाँ पे पेस्ट कर देते हो, कंट्रोल वी एंटर, और यहाँ तक हमने अभी क्रिएट कर लिया है। आ, तो हमने hyperlink क्रिएट कर लिया, हम लोगों ने एजुकेशनल बैकग्राउंड लिख लिया, प्रोजेक्ट्स, और यहाँ पे हमने एक कॉन्टैक्ट मी का पेज बनाया, क्योंकि बहुत सारे टाइम आप लोग हर इन्फॉर्मेशन को एक पेज में बता नहीं सकते, तो इसके लिए आप लोगों को hyperlinks की यूज़ की ज़रूरत पड़ेगी। And that's a really good way कि आप लोग hyperlink को यूज़ करें। इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों के बारे में मैंने बता दिया। तो आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो में बहुत सारी चीज़ें क्लियर ही हो गई होंगी। एंड अगर आप लोगों को कोई भी डाउट रहता है तो आप मुझसे पूछ सकते हो या फिर कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हो। So thanks guys, thanks for watching this video. I hope now you got an idea कि how to create hyperlinks.